जिस टॉपिक पर बात कर रहे थे वह था सूर्यातप। इसको इंग्लिश में बोलते हैं इंसोलेशन। इंसो सूर्यातप। सूर्यातप को हमने क्या समझा था? हमने ये देखा था कि सौर विकिरण का वह भाग, सौर विकिरण का वह भाग जो पृथ्वी तक पहुंचता है, जो पृथ्वी तक आता है, इसको हम बोलते हैं इंसोलेशन। इसको भैया क्या बोलते हैं? इंसोलेशन। अब ये जो इंसोलेशन पृथ्वी तक आ रहा है, मैंने आपको बताया था कि पृथ्वी के सभी स्थानों पर, पृथ्वी के सभी स्थानों पर सूर्यातप एक समान नहीं होता। सूर्यातप एक समान नहीं होता। अब एक समान नहीं होता तो हर जगह तापमान भी एक जैसा नहीं होगा। सूर्यातप का एक प्रमुख जो है कि कंपोनेंट है या इसकी विशेषता है, वह है सूर्य की किरणें। सूर्य की किरणें। अब मैंने आपको बताया था कि सूर्य की किरणें विषुवत रेखा से, नोट करते चलिए, फिर आप बाद में बोलते हो कि सर नोट नहीं कर पाए। मेरे पास डबल ट्रिपल जिम्मेदारी है, लिखूं भी, समझाऊं भी, है ना, और एक फ्लो में बोलते भी रहूं। मैं ये तीनों काम कर लेता हूं। आपके पास दो ही काम है, लिखना और जो है कि देखना, लेकिन फिर भी हम नहीं कर पाते हैं, है ना। करते रहिए साथ। तो हमने कहा था कि जो सूर्य की किरणें हैं, है ना, यह हमने देखा था कि विषुवत रेखा से लेकर ध्रुवों तक क्या होती हैं, अलग अलग मात्रा में प्राप्त करते हैं। तो विषुवत रेखा से ध्रुवों तक किरणों की मात्रा क्या होती है, बदलती है। किरणों की मात्रा क्या हो जाती है, बदलती है। अर्थात जो विषुवत रेखीय क्षेत्र है, यहां पर सूर्य की किरणें ज्यादा प्राप्त होती हैं और यहां पर कम। दूसरा मैंने कहा था कि सूर्य की किरणों का जो तिरछापन है वह भी क्या होता है, अलग अलग होता है। तिरछापन जितना बढ़ेगा तापमान क्या होगा, उतना ही कम होगा। इसका मतलब है, यहां पर एक फॉर्मूला लिख लीजिए, सूर्य की किरणों का, किरणों के तिरछेपन का व्युत्क्रमानुपाती संबंध होता है किससे? तापमान से। मैंने आपको एक एग्जाम्पल दिया था कि आप एक टॉर्च लेते हो, टॉर्च का फोकस और टॉर्च को आप जब चालू करते हो तो उसका फोकस जहां पर बनता है वहां पर ज्यादा प्रकाश होता है, वहां पर कोई चीज है वह ज्यादा स्पष्ट तौर पर दिखाई देती है। लेकिन उस फोकस से जैसे जैसे दूर जाते हैं हमें अंधेरा महसूस होता है। ठीक इसी तरह से यह मान लेते हैं हमारा सूर्य है, तो यहां पर अगर किरणें क्या पड़ रही, सीधी पड़ रही हैं, तो इनके द्वारा हीट क्या होगा, ज्यादा जनरेट। और अगर ये किरणें ऐसे तिरछी होती जा रही हैं तो यहां पर ध्रुवों पर क्या हो जाएगा, इंपैक्ट कम हो जाएगा। यही हमने बात बताया था। तो हम क्या देख रहे हैं कि जहां पर सूर्य की किरणों की, एक फॉर्मूला और लिख लीजिए, सूर्य की किरणों की मात्रा का समानुपाती संबंध, समानुपाती मतलब एक बढ़ेगा तो दूसरा भी बढ़ेगा। सूर्य की किरणों की मात्रा का समानुपाती संबंध होता है तापमान से। जैसे हम अपने देश में इस समय क्या देख रहे हैं कि सूर्य की किरणें हमारी खोपड़ी पर लंबे समय तक लंबवत हैं, तो लंबवत हैं तो हम तापमान भी ज्यादा महसूस कर रहे हैं। अब इस फॉर्मूले को देखिए, जब सूर्य की किरणें ऑस्ट्रेलिया पर लंबवत पड़ेंगी या मकर रेखा पर लंबवत होंगी, उस समय हमारे देश में सूर्य की किरणों का तिरछापन क्या होगा, बढ़ जाएगा। अर्थात ऑस्ट्रेलिया में गर्मी पड़ रही होगी, हमारे यहाँ पर ठंडी पड़ रही होगी, तो ठंडी पड़ने का मतलब क्या है, तापमान कम हो गया। क्या हम इन दोनों ही फॉर्मूलों को कोरिलेट कर पा रहे हैं कि नहीं, कोरिलेट कर पा रहे हैं? देखो, साइंस को साइंस की तरह से पढ़ोगे तो समझ में आ जाएगा। ज्योग्राफी के साथ सबसे बड़ी चीज यही है कि अगर हमने इसके साइंस को पकड़ लिया तो दुनिया का कोई भी पेपर हमें निराश नहीं करेगा। और अगर हम इसको आर्ट सब्जेक्ट की तरह पढ़ते रहे और सिर्फ पढ़ते रहे तो यह सब्जेक्ट हमको ऐसा ले डूबेगा कि हमें समझ में ही नहीं आएगा। UPSC में अगर आप किसी से पूछिए जो पांच साल दस साल से तैयारी कर रहे हैं, ऐसे सौ लोगों को बैठाइए, आप उनसे पूछिए सबसे टफ सब्जेक्ट कौन सा है, तो जो सब्जेक्ट सबसे ऊपर आता है उसमें है ज्योग्राफी, इकोनॉमी। और मैं इन दोनों ही सब्जेक्ट्स में आपको ऐसा मास्टर बनाना चाहता हूं कि आपके सामने कोई टीचर भी खड़ा हो तो भी वह आपको बहका ना पाए। आप कह सको अरे गुरुजी इसके पीछे का साइंस ये है, इतना रटने की जरूरत नहीं है। अब बताइए, जब आप कठिन विषयों पर अपनी मास्टरी को प्राप्त कर लेंगे तो हल्के विषयों में आपसे क्या ही बचेगा।
तो अभी देखिए, अभी हम कह रहे हैं कि यह हमारी पृथ्वी है और यह है इक्वेटर। अभी सूर्य की किरणें कहां पड़ रही हैं? सीधी यहां पर कर्क रेखा के आसपास लंबवत पड़ रही है, तो हमें गर्मी ज्यादा प्राप्त हो रही। लेकिन जब क्या होगा, समय बीतेगा, हमारे यहाँ पर ठंडी आएगी। हमारे यहाँ ठंडी कब आएगी? जब सूर्य की किरणें मकर रेखा पर क्या होंगी? लंबवत होंगी। तो जब सूर्य की किरणें मकर रेखा पर लंबवत होंगी तो हमारे देश में सूर्य की किरणें लंबवत नहीं बल्कि तिरछी पड़ेंगी। क्या पड़ेंगी? तिरछी पड़ेंगी। तो हमारे यहाँ पर मकर रेखा ऑस्ट्रेलिया से गुजरता है, तो ऑस्ट्रेलिया में जब गर्मी होगा तो हमारे यहाँ पर ठंडी, क्योंकि मकर रेखा ऑस्ट्रेलिया में तो सूर्य की किरणें सीधे पड़ रही हैं, हमारे यहाँ उस समय तिरछी पड़ेंगी। अभी हमारे यहाँ पर क्या है? गर्मी, सूर्य की किरणें हमारी खोपड़ी पर सीधी पड़ रही हैं। ऑस्ट्रेलिया में क्या है? ठंडी, क्योंकि वहां पर तिरछी पड़ रही है। राज जी लिखते हैं, कल ही देखा हमने एक टीचर अधूरी जानकारी दे रहे थे, जैसे आपने पढ़ाया उसका फोर्टी परसेंट ही बताया था। ये तो है। शुभम जी लिखते हैं, इसीलिए तो आपके पास आए। वीडियो फीडबैक का क्यों नहीं भेजते हो भाई? हम निराश हो जाते हैं। आप लोग इतने लोग हो, इतने लोग, आधे लोग भी भेज दिए होते तो समझ में आता। फीडबैक का वीडियो क्यों नहीं भेजते हो? आपको क्या लगता है, अरे पता नहीं सिलेक्शन होगा या नहीं होगा, है ना, क्या ही हम किसी का प्रचार नहीं है भाई बहनों, ये आप हमारे भरोसे के लिए कीजिए। हम हर दिन आपके लिए क्यों मेहनत करते हैं? आपका भरोसा, आपका लेवल बढ़ाने के लिए। हाँ, भेज दीजिए वीडियो। क्लियर? आप जब वीडियो भेजोगे तो हमें थोड़ा सा उत्साह मिलता है, हमारा मनोबल होता है। अनीसा सर प्लीज आप मेरे डाउट, क्या डाउट है बताइए। अभी हम डाउट बाद में लेंगे, लेकिन बताइए क्या डाउट है बताइए। नेहा जी रहने दे, अगर कोई डांटता है घर में तो है ना परेशान नहीं होना है। और एक बार वीडियो भेज चुके हैं तो दोबारा मत भेजिए, कोई दिक्कत नहीं। नहीं यादव जी, वो एक दिन ही दिक्कत हुई थी, अब नहीं दिक्कत है। सर साइंस एंड टेक की क्लास ट्वेंटी सिक्स से दिख रही है। बिजली क्यों चमकती है? आगे चमकाएंगे बिजली, आगे बिजली चमकाएंगे।
सीमा जी कोई बात नहीं, बाद में देख लीजिएगा। हाँ जी सादिया जी ऐसा होता है। सर एनसीईआरटी रिवाइज कर रहे थे लेकिन मुझे सोपान समझ में नहीं, कैसा सोपान, सोपान कैसा, कैसा सोपान? साइंस टेक की पीडीओ डाल दी जाएगी, डाल दी जाएगी। अभी कुछ नहीं, अभी भैया अभी मैं बातचीत नहीं कर पाऊंगा, टॉपिक पर आगे बढ़िए। आपको कोई भी डाउट हो आप अभी बाद में पूछ लीजिएगा। हाँ जीएस और जो है कि साइंस में जो है कि वो दरअसल जो साइंस की क्लास है वो जीएस की ही क्लास है, हमने एनसीईआरटी वाले बच्चों को बस उसका एक्सेस दिलवा दिया था। चलिए आइए यहाँ पर आज आगे बढ़िए, यहाँ तक बात क्लियर हो गई। अब आइए देखिए, अब हमें दो चीज़ों को समझना है। यहाँ पर जब हम सूर्य की किरणों की बात करते हैं तो ये समझना है कि सूर्य की किरणों का कोण हमारे पृथ्वी के किस हिस्से में कितना पड़ता है, और हमें ये देखना है कि आखिर हमारे पृथ्वी के किस हिस्से को, किस हिस्से को कितना सूर्यातप प्राप्त होता है, कितना सूर्यातप प्राप्त होता है। ये हमें दो चीजें क्या करना है, नोट करना है। तो आइए मैं अगले स्लाइड पर आपको ले चलता हूं और वहां पर दोनों ही चीजों को हम इमेज के माध्यम से समझते हैं, ठीक है। तो एक पृथ्वी हम यहाँ बना लेते हैं, आप भी मेरे साथ ऐसी पृथ्वी पृथ्वी बनाइए। एक पृथ्वी हम यहाँ बना लेते हैं, मेरी पृथ्वी ऐसी है, आपको ज़्यादा गोल बनाना है, जैसा भी बनाना है, आप स्वतंत्र हैं बनाने, ठीक है। अब यह यहाँ पर हम दिखाएंगे कोण, दिखाएंगे सूर्यातप का कोण, सूर्यातप का कोण अर्थात एंगल, कहाँ पर सूर्य की किरणें कितना एंगल बनाती हैं वो बताएंगे। और यहाँ पर हम दिखाएंगे कि किस हिस्से में, एक सेकंड, पृथ्वी के किस हिस्से में, पृथ्वी के किस हिस्से में कितना प्रतिशत सूर्यातप प्राप्त हो, कितना प्रतिशत सूर्यातप प्राप्त होता, ठीक है। तो देखिए, हम बार बार ये कह रहे हैं आपसे कि इक्वेटर पर सूर्य की किरणें सीधी पड़ती हैं, तो सीधी किरणें क्या करती हैं, जहां पर भी पड़ती हैं वहां पर क्या होता है, 90 डिग्री का कोण बनता है। जैसे मान लो आपने कहा ये आधार है, इस पर कोई सीधी किरण आकर पड़ रही है तो ये एंगल कितने का बनेगा, 90 डिग्री का। ठीक यही चीज यहां पर, तो 0 डिग्री पर सूर्य की किरणें 90 डिग्री का कोण बनाती हैं। वहीं अगर हम देखें तो यह है हमारा साढ़े तेईस डिग्री, और साढ़े तेईस डिग्री पर लगभग है ना 66 जो है डिग्री का, एक सेकंड, एक परसेंटेज नहीं है, डिग्री है, 66 डिग्री का जो है कि कोण बनता है। ठीक इसी तरह से अगर देखें तो 50 डिग्री अक्षांश पर, ये कितना है, 50 डिग्री अक्षांश, इस पर जो है 40 डिग्री का कोण बनता है। इसी तरह से अगर हम देखें तो ये है 66 एंड हाफ जो है कि अक्षांश रेखा, और इस पर जो डिग्री का कोण बनता है वह साढ़े तेईस, साढ़े तेईस डिग्री। और यह जो पोलर क्षेत्र है यहां पर बनता है, है ना, 10 से लेकर 0 डिग्री का कोण। यह है आपका 90 डिग्री, 90 डिग्री का अक्षांश, तो इस पे जीरो, 10 से लेकर 0 या 0 से लेकर 10 डिग्री का कोण बनता है। इसका मतलब हम क्या देख रहे हैं, देखो हम जैसा उत्तर में देख रहे हैं वैसा ही दक्षिण में होगा। तो हम इक्वेटर से अगर ये हमारा 0 डिग्री है, हम पोल की ओर अगर जा रहे हैं तो कोण का मान क्या हो रहा है, कोण का मान वैल्यू क्या हो रहा है, कम हो रहा है। और कोण का मान कम होने की वजह से तापमान क्या होगा, तापमान। और यही कारण है कि पोलर एरिया एकदम हमें ठंडे देखने को मिलते हैं। क्लियर, यहां तक बात क्लियर हो गई। चलिए जल्दी बना लीजिए इसको, फिर मैं इधर वाली चीजें बनाता हूं। जल्दी बनाइए, जल्दी जल्दी बनाइए, जल्दी जल्दी बनाइए।
जितना साइंटिफिक तरीके से मैं आपको पढ़ा रहा हूँ ना, किताब खोज खोज के, है ना, या फिर किसी टीचर से पूछ पूछ कर आप, है ना, परेशान हो जाओगे, लेकिन आंसर नहीं मिलेगा। और ये जितनी चीज़ें बता रहा हूँ सब UPSC का प्रश्न है। मैं कभी भी आपको अपनी विद्वता दिखाने के लिए क्लास में नहीं बुलाता हूँ। मेरा बस वही सपना है जो आपके माता पिता का है, भैया सेलेक्ट हो जाओ, नाम रोशन करो अपना। आप सेलेक्ट होंगे तो हमें भी अच्छा लगेगा। और फीडबैक का वीडियो भेज दीजिए। आप में से जितने लोगों ने फीडबैक का वीडियो नहीं भेजा, भेज दीजिए, है ना। हाँ, घर में कोई दिक्कत हो, परेशानी हो, घर वाले लोग अगर मना करते हो, ऐसा कुछ दिक्कत हो तो दूसरी बात है, अदरवाइज आप फीडबैक का वीडियो भेजेंगे तो अच्छा लगेगा। मैं आपको नंबर बता देता हूँ। जैसे हम कुछ अच्छा करें आपके लिए तो आपको अच्छा लगता है, इसी तरह से आप भी अगर फीडबैक का वीडियो भेजेंगे तो हमें अच्छा लगेगा। नंबर इधर लिख रहा हूँ, nine seven one seven nine seven one seven nine eight four zero six nine, ये नंबर है। इसके लिए फीडबैक वीडियो भेजने भेज दीजिएगा। अब हम दूसरी चीज़ यहाँ पर डिस्कस करते हैं, इसी के पैरेलल कर लेते हैं तो दोनों चीज़ें एक जगह हमारी मिल जाएंगे। ठीक, आइए यहाँ पर भी ये हमारा जीरो डिग्री अक्षांश, तो जीरो डिग्री अक्षांश पर अगर हम टेम्परेचर देखें तो हमें क्या पता चलता है, ये जो सूर्यताप प्राप्त होता है हंड्रेड परसेंट, यहाँ पर कितना प्राप्त होता है, हंड्रेड परसेंट सूर्यताप प्राप्त होता है, क्योंकि किरणें एकदम सीधी पड़ रही हैं। अगर हम 45 डिग्री अक्षांश पर देखें, 45 डिग्री अक्षांश पर अगर हम देखें तो यहाँ पर जो सूर्याताप प्राप्त होता है वह है पिछहत्तर परसेंट। ठीक इसी तरह से 66 एंड हाफ डिग्री पर अगर हम देखें, ये अक्षांश है ना, इस पर देखें तो जो सूर्याताप प्राप्त होता है लगभग 50%, और ध्रुवीय क्षेत्रों में जो सूर्याताप प्राप्त होता है यह है आपका 90 डिग्री, यहाँ पर जो सूर्याताप प्राप्त होता है लगभग 40%।
यही कारण है कि ध्रुवीय क्षेत्र क्या होते हैं, हमेशा ठंडे बने रहते हैं। क्या यहां तक बात क्लियर हो गई? अब यहां पर आपको एक कंफ्यूजन हो सकता है। कंफ्यूजन ये हो सकता है कि मैंने यहां पर लिखा है कि यहां पर सूर्य की किरणों का जो तिरछापन है जीरो से लेकर है ना दस डिग्री तक है। तो आपका प्रश्न ये होगा कि सर जब यहाँ पर कोणीय मान इतना कम हो चुका है, किरणें इतनी तिरछी हो चुकी हैं, तो यहाँ पर जो सूर्यातप है वो चालीस परसेंट कैसे होगा? इसके पीछे का कारण ये है कि यहाँ पर जब दिन होता है तो छह महीने का दिन, छह महीने का हम रात पढ़ते हैं, तो जो छह महीने का दिन होता है वो क्या कर देता है, इसके टेम्परेचर को बढ़ा देता है। क्लियर? तो अगर हम तापमान का अक्षांशीय वितरण देखें, और तापमान कैसे डिसाइड होगा, सूर्यातप से। तो जहां पर सूर्यातप ज्यादा वहां पर क्या होगा, तापमान ज्यादा। तो तापमान सबसे ज्यादा कहाँ होता है, हमारे इन क्षेत्रों में हमें देखने को मिलता है। क्लियर? यहां तक क्लियर? यहां तक क्लियर? मुझे पता है आपके क्या क्या प्रश्न हो सकते हैं, इसीलिए मैं खुद प्रश्न पूछ लेता हूं। देखो हमारे साथ क्या है ना कि करीब नहीं तो पंद्रह से अट्ठारह लाख बच्चों को पढ़ा चुका हूं, तो मैं मुझे पता है कि किस तरह के प्रश्न कहाँ बनते हैं। जैसे ये वाला प्रश्न किसी ने पूछा, उससे पहले हमने ये प्रश्न बोल दिया कि आपके दिमाग में प्रश्न होगा, और हमें ये भी पता है कि प्रश्न कहाँ से बनेंगे, इसीलिए दोनों चीजों को एक ही जगह पर हमने कंपेयर कर दिया। क्लियर है यहां तक? आगे बढ़ जाएं, आगे बढ़ जाएं। तो हमने क्या देखा कि तापमान कैसे डिफरेंट जगहों पर अलग अलग दिख रहा है। अगले स्लाइड पर आगे बढ़ जाएं, अगले स्लाइड पर। तो इसका मतलब यह है कि हम लिख सकते हैं यहां पर एक फॉर्मूला, सूर्यातप का समानुपाती संबंध होता है तापमान से, तापमान, ये हम लिख सकते हैं। लेकिन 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 यह बिल्कुल हम डायरेक्ट इसी तरह से नहीं लिख सकते। इसको हम लिखने के साथ हम देखें, जैसे हमने लिखा कि सूर्यातप जहां पर सबसे ज्यादा होगा वहीं तापमान ज्यादा होगा। अगर मैं इस फॉर्मूले को बिना किसी स्पष्टीकरण के लिख दूं तो दरअसल मैं ये तो कहना चाहता हूं ना इसके माध्यम से कि इक्वेटर पर फिर टेम्परेचर सबसे ज्यादा होना चाहिए। फिर तो मैं यह कहना चाहता हूं कि विषुवत रेखा पर टेम्परेचर सबसे ज्यादा होना चाहिए।
सर एक डिग्री के अंतराल पर कितनी रेखा होती है? एक ही रेखा होती है, एक ही रेखा होती है। आइए अब देखिए हमने क्या कहा, तो जहां पर सूर्यताप ज्यादा होगा वहां पर तापमान ज्यादा होगा। बस यहां पर नोट करके लिख लो, यदि तापमान को प्रभावित करने वाले, यदि तापमान को प्रभावित करने वाले अन्य कारक, अन्य कारक है ना, न्यूट्रल हो, अन्य कारक क्या हो, न्यूट्रल हो। इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब यह है कि देखिए तापमान कैसे प्रभावित होता है, स्थल और जल के वितरण से। अगर हम देखें तो सूर्यताप अगर स्थल और जल दोनों को प्राप्त हो रहा है तो भी स्थल ज्यादा गर्म होगा, जल कम। कोई स्थान जहां पर सूर्यताप तो अधिक प्राप्त होता है, लेकिन अगर अधिक ऊंचाई पर है, अगर अधिक ऊंचाई पर है तो क्या हो जाएगा, टेम्परेचर वहां पर कम हो जाएगा। कहीं पर अगर सूर्यताप ज्यादा है लेकिन बादल बने हुए हैं तो वहां पर टेम्परेचर ज्यादा नहीं हो पाएगा। तो जब अन्य कारक न्यूट्रल हो तब ये बात लागू हो जाएगी। और सामान्यतः यही देखो, अगर हम कारकों को न्यूट्रल कर दें तो ये बात बिल्कुल फिट बैठती है। हमारे देश में देखिए, यहां पर मैं बना दे रहा हूं, इधर बना लेता हूं, आप भी बना लीजिएगा। हमें पता है कि सूर्य की किरणें जीरो डिग्री पर है ना 21 मार्च और 23 सितंबर को क्या होती हैं, लंबवत होती हैं। तो 21 मार्च से दरअसल यह है साढ़े तेईस डिग्री। 21 मार्च से 21 जून को, 21 जून तक सूर्य की किरणें क्या होती हैं, हमारे देश में उत्तर की ओर बढ़ती हैं, तभी तो हम ज्यादा गर्मी प्राप्त कर रहे हैं। और 21 जून को हमारे यहाँ पर जब यह हमारे देश में प्रवेश कर रही हैं, उत्तर की ओर बढ़ रही हैं, तो सूर्य की किरणें हमारे यहाँ पर इस समय क्या है, उत्तर की ओर है। फिर क्या होगा, ये लौटना चालू कर देंगे। तो जब लौटना चालू करेंगे तो उत्तर भारत में धीरे धीरे क्या होगी, ठंडी होने लगेगी। दक्षिण भारत अब अभी थोड़ा गर्म बना रहेगा, लेकिन उत्तर भारत ठंडा होना चालू हो जाएगा, क्योंकि 23 सितंबर को क्या होगा, जो सूर्य की किरणें हैं वो विषुवत रेखा से फिर दक्षिण की ओर जाएंगे, 24 सितंबर, 25 सितंबर। और जैसे जैसे सूर्य की किरणें और दक्षिण की ओर जाएंगी, हमारे यहाँ पर और ठंड बढ़ने लगेगी। तो हमारे देश में ठंडी क्यों पड़ती है? 21 मार्च से सूर्य की किरणें लंबवत जब होती हैं, तो सूर्य की किरणों का मतलब क्या है, सूर्यातप। तो सूर्य सूर्य की किरणों का अनुपात बढ़ रहा है, मात्रा बढ़ रही है, वह सीधी होती जा रही है, तो तापमान भी तो बढ़ रहा है। तापमान बढ़ रहा है कि नहीं?
और फिर यह किरणें कहाँ पहुंचेंगे? 22 दिसंबर को यहाँ पर। और जब 22 दिसंबर को मकर रेखा पर अर्थात साढ़े तेईस डिग्री दक्षिण पर पहुंचेंगी तो यहाँ पर सूर्य की किरणें क्या होंगी? लंबवत होंगी, हमारे यहाँ पर ठंडी पड़ेगी। क्लियर? आइए, तो हमने क्या कहा कि सूर्यातप जहां पर अधिक होगा सामान्यतः तापमान वहां पर अधिक होगा। अब देखिए, अब जो हमारी पृथ्वी पर तापमान है ये सूर्यातप के साथ साथ इसको एक और कारक प्रभावित करता है, वह है ऊंचाई। ऊंचाई, कोई स्थान, कोई स्थान, एक बात बताइए, आपका जो घर है, आपका जो जिला है, वो समुद्र तल से कितना ऊपर है? थोड़ा सा एक बार बताइए। देखें आपका IAS की तैयारी करने का जुनून और जज्बा। मुझे एक बात बताइए कि आपका जो जिला है वह समुद्र तल से कितना ऊपर है? बताइए सब लोग, समुद्र तल से कितना ऊपर है? सोनाली जी 4313 मीटर, गुलशन कुमार जी 8848 मीटर, हे भगवान, अंजलि जी 572 मीटर, शैलजा जी 1000 मीटर। तुम लोग भांग उंग खाए हो क्या जी? आए नहीं, सही से बताओ, भांग उंग खाए हो तुम लोग? मतलब यही यही Result Mitra का लेवल है। आए क्या करें हम, बड़ा दिक्कत। अरे नहीं पता है तो कहो नहीं पता। 500 मीटर है ना, 4000 मीटर, 300 मीटर, मीटर का मतलब जानते हो? देखो आपका जिला समुद्र तल से कितना ऊपर है इसको जानने के लिए कुछ नहीं करना, गूगल कर लो। और नहीं गूगल कर पा रहे हो तो कभी रेलवे स्टेशन जाना तो वहां पर लिखा होगा, जो रेलवे स्टेशन होते हैं वो लिखे होते हैं कि समुद्र तल से वो कितने ऊपर है, समझ रहे हो? तो रेलवे स्टेशन पर लिखा होता है। तो कोई स्थान की जो ऊंचाई है वो किससे नापी जाती है? वह नापी जाती है समुद्र तल से। और समुद्र तल से क्यों? क्योंकि समुद्र जल है, और जल की क्या विशेषता होता है? हमेशा उसका लेवल एक जैसा रहता है। जल हमेशा एक लेवल अपना बनाकर रखता है। चलो।
बुढ़ापा आ गया बच्चों, एक बार बैठ जाता हूं तो उठने का मन नहीं करता। चलिए कोई तो कोई स्थान समुद्र तल से जितना ऊंचा होगा, जितना ऊंचा होगा उसका तापमान, उसका जो तापमान है उतना ही कम होगा, उतना ही कम होगा। जैसे अभी की एग्जांपल लेते हैं, आज का दिल्ली है, है ना, तो दिल्ली क्या है, मैदानी क्षेत्र में आता है। दिल्ली में आज का जो टेम्परेचर है वह मान लो 48 डिग्री सेल्सियस है, ठीक। इसी बीच अगर हम एक स्थान ले लें, ले, लेह ले लो आप, तो लेह क्या है, पर्वतीय क्षेत्र है और यह 5000 मीटर से अधिक ऊंचा है। तो यहां पर जो टेम्परेचर है वह 12 से लेकर 13 डिग्री सेल्सियस, 12 से लेकर 13 डिग्री सेल्सियस। अभी देखो अगर हम इक्वेटर अर्थात जीरो डिग्री, जीरो डिग्री अक्षांश, इसी को हम बोलते हैं विषुवत रेखा, इसी को बोलते हैं हम भूमध्य रेखा। अगर आप इस गूगल करोगे तो यहां पर जो औसतन टेम्परेचर आपको मिलेगा वह है लगभग 28 से लेकर 32 डिग्री सेल्सियस। लेकिन इसी विषुवत रेखा या भूमध्य रेखा पर एक पर्वत है, उसका नाम है किलिमंजारो। किलिमंजारो पर्वत, किलिमंजारो पर्वत जो है 5895 मीटर ऊपर है, समुद्र तल से 5895 मीटर ऊपर है और इसके वजह से इस ऊंचाई पर टेम्परेचर इस समय 2 से लेकर 3 डिग्री सेल्सियस मिलेगा। तो हमने क्या देखा कि जैसे जैसे ऊंचाई बढ़ेगी क्या होगा, तापमान कम होगा। तो क्या यहां पर मैं एक फॉर्मूला लिख सकता हूं, फॉर्मूला को अलग कलर में लिखते हैं ऐसे कि हाइट और टेम्परेचर का टेम्परेचर का इनवर्स रिलेशन होता है। हाइट और टेम्परेचर का क्या होता है, इनवर्स रिलेशन होता है। जैसे जैसे हाइट बढ़ेगी टेम्परेचर क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। बात क्लियर?
नोट कीजिए जल्दी से, जल्दी से नोट कीजिए। तो किसी स्थान का जो टेम्परेचर है वो कई चीजों से निर्भर करता है, है ना। और जब कई चीजों से निर्भर करता है तो उसमें एक फैक्टर है टेम्परेचर। जैसे मैं दिल्ली में बैठा हुआ हूं, अब मुझे जो है कि कोई अभी तुरंत जो है कि कहे भैया आपको लेह लद्दाख छोड़ देते हैं, तो अभी दिन में ही टेम्परेचर वहां से 12 से लेकर 13 डिग्री सेल्सियस होगा और रात में टेम्परेचर और कम हो जाएगा। यहां तक बात क्लियर हो गया। तो किसी स्थान के टेम्परेचर को ऊंचाई क्या करेगा, डिटरमाइन करेगा। तो हम अगर हमारे ही देश में मान लो मध्य प्रदेश में इस समय खूब गर्मी पड़ रही है और मध्य प्रदेश से कर्क रेखा जाती है, उसी कर्क रेखा पर स्थित दो स्थान हो, एक मैदान हो और एक पर्वतीय भाग हो, तो क्या होगा, पर्वतीय भाग का तापमान कम होगा। जैसे राजस्थान में खूब गर, इस समय गर्मी पड़ रही है, लेकिन क्या अरावली के, है ना, अरावली के सर्वोच्च चोटी माउंट आबू पर, माउंट आबू पर क्या खूब गर्मी पड़ रही होगी? नहीं, माउंट आबू घूमने लोग जा रहे हैं, खूब ठंडा वहां मौसम बना हुआ है। एकदम क्लियर। आइए अगले अगले स्लाइड पर पढ़ते हैं। इस अब अगला जो फैक्टर है जो टेम्परेचर को प्रभावित करता है वह है स्थलीय एवं जलीय प्रभाव। स्थलीय एवं जलीय प्रभाव। सर जी समझ जी समझ में नहीं आता, नोट्स पढ़ें या कुछ और भी। इसका मतलब है कि आपने पहला क्लास नहीं देखा। भाई बहनों सब लोग बताइए, मैंने बार बार आपको बोला है कि नोट्स के अलावा कुछ पढ़ना ही नहीं है। अगर नोट्स के अलावा कुछ और पढ़ रहे हो तो फिर हम मेहनत इतना क्यों कर रहे हैं? हमें बोल देना चाहिए किताब पढ़ लीजिए आप लोग, ठीक है।
भैया जो मैं बताता हूं उसको फॉलो कर लो। आइए चलिए दो लोगों की विशेषता को समझते हैं, ठीक है। स्थल जो है इसकी विशेषता यह होती है कि यह जल्दी गर्म हो जाता है, जल्दी गर्म भी हो जाता है और जल्दी ठंडा भी हो जाता है। जल की विशेषता ये है यह देर से गर्म होता है और देर में ही ठंडा होता है। आप सब लोगों के पास घर के आसपास कहीं पर कोई नदी होगी, कोई नहर होगा, और नदी और नहर को अगर आप अभी जाएं, आपको गर्मी लग रही है, आप जाकर अभी नदी में कूद जाइए, नहीं नहीं नहीं, है ना, सुसाइड नहीं करना भाई, मतलब नहाने के लिए आप पानी में उतरिए। क्या आपको पानी उतना ही गर्म लगेगा? क्या पानी उतना ही गर्म लगेगा जितना जल? तो आप कहेंगे नहीं। तो प्रश्न आएगा कि भाई आप ही के गांव में जमीन गर्म है और जल जो है कि ठंडा है, तो क्यों? दोनों की अपनी विशेषता। जैसे आप में से ही बहुत से लोग बड़े कूल माइंडसेट के होंगे, जो बड़ी बड़ी परेशानियों को मुस्कुराकर है ना काट लेते होंगे, विषम परिस्थितियों को झेल लेते होंगे, उनकी पर्सनालिटी अलग होगी। कुछ लोग ऐसे होंगे है ना जो थोड़ी सी कुछ बात हो जाए एकदम उफान मारने लगते होंगे। आपने देखा होगा ऐसे उफनते हुए लोग। दोनों की पर्सनालिटी अलग है। तो स्थल और जल की विशेष, स्थल की विशिष्ट ऊष्मा दरअसल क्या होती है? कम होती है, विशिष्ट ऊष्मा कम, इसकी विशिष्ट ऊष्मा ज्यादा होती है। अब एक नई चीज हमने ले लिया, यहां पर हम लेते हैं एक केजी भार का कोई स्थलीय टुकड़ा और एक केजी के बराबर एक लीटर हम यहां पर पानी ले लेते हैं।
एक लीटर हम पानी ले लेते हैं, इसका टेम्परेचर है पंद्रह डिग्री सेल्सियस, इसका भी टेम्परेचर है पंद्रह डिग्री सेल्सियस। हम चाहते हैं कि टेम्परेचर एक डिग्री बढ़ा दिया जाए, दोनों का टेम्परेचर एक डिग्री बढ़ा दिया जाए। तो आपको इसके लिए क्या करना होगा, आप इसको देंगे, दोनों को देंगे हीट। तो आपको पता चलेगा कि भैया इसका एक डिग्री टेम्परेचर बढ़ाने के लिए आप कुछ हीट देंगे, ये तुरंत क्या हो जाएगा, गर्म हो जाएगा। इसको आपको क्या करना होगा, ज्यादा हीट देना होगा, तब इसका टेम्परेचर वन डिग्री सेल्सियस बढ़ेगा। इसको समझने के लिए यहां पर ले लो एक केजी का तवा और यहां पर एक लीटर पानी किसी चीज में ले लो। दोनों का टेम्परेचर बराबर है, दोनों को गैस पर सेम फ्लेम पर रख दो, तवा का वन डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर जल्दी बढ़ जाएगा, क्योंकि इसके जो कण है, ठोस के जो कण होते हैं वह जल्दी से हीट को एब्जॉर्ब कर लेते हैं, एक दूसरे को ट्रांसफर कर लेते हैं, तुरंत इनका टेम्परेचर बढ़ जाएगा। जल के जो कण होते हैं दूर दूर होते हैं, हीट को जल्दी से एब्जॉर्ब नहीं कर पाते और इसके वजह से इनका टेम्परेचर जल्दी नहीं बढ़े। ठीक है, यहां तक बात क्लियर हो गई। ठीक, यहां तक बात क्लियर। देखो कितना आसान है ना। आज इसी बात को किसी से पूछना, UPSC का एक प्रश्न आया हुआ है इसी पर, बस इसी कॉन्सेप्ट पर। इस समुद्र का, समुद्र की विशिष्ट ऊष्मा ज्यादा होने के कारण तापांतर कम होता है। दूसरा स्टेटमेंट है, मरुस्थलीय क्षेत्र का विशिष्ट ऊष्मा कम होने के कारण उसका तापांतर अधिक होता है। स्टेटमेंट सही है, दोनों सही है, दोनों गलत है, एक सही है एक गलत है, इस तरह से प्रश्न था। अंजलि जी कह रही सर कुएं का पानी हमेशा ठंडा क्यों होता है? हमें क्या पता कुएं का पानी, हम तो सोच रहे हैं एक नियम बना लें, एक क्वेश्चन का आंसर भेज जानने के लिए दस रुपए भेजें।
है ना। नेहा पांडे जी सब कुछ नहीं रख सकते, ऐसे आप लकड़ी रख दोगे, है ना, तो लकड़ी से थोड़ी काम चलेगा। स्थल की विशेषता वाला कोई सामान रखिए। कैसा रहेगा ये? एक प्रश्न का आंसर जानने के लिए दस रुपए। आप फिर देखो, आप गूगल करते हो, आपका समय बर्बाद होता है। उससे अच्छा ये है कि आप दस प्रश्न इकट्ठे कर लो, सौ रुपये भेज दो, दस प्रश्न पूछो और आपका जो है कि कॉल पर हम जवाब दे देंगे, है ना, समय बचेगा। इससे हमारी थोड़ी सी गरीबी दूर होगी, हमारा जीएस बैच और एनसीईआरटी बैच का घाटा खत्म होगा। चलिए, है ना, आइए। तो देखिए यही कारण है। अब हम ले लेते हैं एग्जाम्पल दो। एक दिल्ली का एग्जाम्पल लीजिए। दिल्ली किसका एग्जाम्पल है? स्थलीय भाग का। तो स्थलीय भाग है तो दिल्ली क्या हो जाता है? गर्मी में खूब गर्म और ठंडी में क्या हो जाएगा? ठंडा। दूसरा एग्जाम्पल लिखिए मुंबई का। मुंबई कहां पर है? सागरीय प्रभाव है यहां पर, तो ये क्या होगा? देर से ठंडा, देर से, देर से गर्म और देर से ठंडा। इसीलिए मुंबई का टेम्परेचर क्या रहेगा? एवर ग्रीन। और इसका क्या रहेगा? बहुत ही वोलाटाइल। क्लियर? यहां तक बात क्लियर समझा सकते हैं ना? आप समझिए एक और प्रश्न जो UPSC पूछ सकता है, किसी नदी द्वीप का तापमान, ये आप पूछना किसी पूछना किसी ज्योग्राफी वाले भैया से, किसी मास्टर साहब से, किसी नदी द्वीप का तापमान कम क्यों होता है, या किसी द्वीप का भी पूछ सकते हो तापमान क्यों हो, कम क्यों होता है। तो द्वीप क्या है, या नदी द्वीप हो या सागरी द्वीप हो, द्वीप का मतलब क्या है? जल से घिरा हुआ। तो जल क्या रहेगा? अपना एक टेम्परेचर बनाए रहेगा। जल भी ठंडा होता है, गर्म होता है, ऐसी बात नहीं है, लेकिन जल इतना ज्यादा गर्म और ठंडा नहीं होता, उसमें फ्लैक्चुएशन इतना ज्यादा नहीं आता। क्लियर? ये हमारा क्लियर हो गया पॉइंट। नेटवर्क इशू इधर से नहीं हो रहा है।
शुमाल शुमाइला खानम जी, टंकी का पानी इतना गर्म क्यों होता है? कितना गर्म हो रहा है टंकी का पानी? टंकी का पानी इतना क्यों गर्म होता है? बात तो सही है, टंकी का पानी भी गर्म हो जा रहा है, क्यों हो रहा है? पैसे भेजिए, एक नंबर भेज रहे हैं उस पर दस रुपये भेजिए एक प्रश्न का, nine seven one seven nine eight four zero six nine, यही नंबर लिखे थे ना अभी कुछ देर पहले, भेज दीजिए दस रुपये जल्दी, पेटीएम खोलिए भाई जल्दी। चलो कोई बात नहीं, अब जो क्वेश्चन भेज पूछेगा उसको फीडबैक का वीडियो भेजना होगा, ये फीडबैक है ना, फीडबैक। अब देखो टंकी का जो पानी है वो दरअसल रुका हुआ पानी है। टंकी के पानी के साथ दिक्कत क्या है, वो रुका हुआ पानी है, और टंकी का पानी इसलिए गर्म हो रहा है क्योंकि वो प्लास्टिक कोटेड है। तो प्लास्टिक क्या कर रहा है, हीट को बाहर से अंदर आने दे रहा है, उसको रोक दे रहा है। अगर आप उसी को किसी जो यह सीमेंट का टंकी बना दीजिए तो उसमें टेम्परेचर कम रहेगा, मिट्टी का हो टेम्परेचर कम रहेगा, पानी गति करता हुआ हो तो टेम्परेचर कम रहेगा। रुका हुआ पानी तो पानी नहीं है। कुएं का पानी हमेशा ठंडा क्यों रहता है? इसके पीछे का कारण यह है कि कुएं तक कुएं तक सूर्य का प्रकाश अर्थात इंसोलेशन बहुत कम पहुंचता है। दूसरा, वहां पर जमीन का जो ठंडक है वह मेंटेन रहती है, अर्थात जो पानी गर्म भी होता है वह अपनी गर्मी अंदर के जल से ट्रांसफर कर देता है। कुएं में पानी हमेशा मिट्टी से आदान प्रदान हीट का करता रहता है। सर फर्स्ट स्लाइड एक बार नहीं भैया, फर्स्ट स्लाइड नहीं बता पाऊंगा, फर्स्ट स्लाइड नहीं बता पाऊंगा, मुझे माफ करिएगा, बहुत पीछे हो गया है वो, बहुत पीछे हो जाएगा, आप उसको फिर से देख लीजिएगा, आप लेट आए होंगे। क्लियर? यहां तक आगे बढ़ के चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला जो फैक्टर है वह है, देखो आप लोगों के साथ पता है क्या दिक्कत है, आप लोग करते हो बहुत लापरवाही, आप लोग उठाते हो हमारा फायदा, आपको लगता है भैया पचास बार पूछो बता देंगे, पचास बार बता देंगे, लेकिन पचास बार पूछने लायक टॉपिक होना। ऐसा टॉपिक मैं बताता हूँ, क्लास सिक्स का बच्चा यहाँ पर बैठा हो, रोहन जो इतना छोटा लड़का है वो यहाँ पर बैठा रहता है, वो मुझे बताता है कि मामा आपने ऐसे ऐसे बताया था, देखो ऐसे ऐसे होता है। और आप लोग क्या करते हो, है ना, समझिए। अब है अगला फैक्टर है समुद्री जलधाराओं का प्रभाव। समुद्री जलधाराओं का प्रभाव, ठीक है। अब जो समुद्री जलधाराएं होती हैं वह दो तरह से होती हैं, एक होती हैं ठंडी, एक होती है गर्म। अब ठंडी और गर्म का क्या कॉन्सेप्ट है उसको इससे समझ। ये हमारी पृथ्वी है, ये है। मैंने अभी आपको कुछ देर बताया, कुछ देर पहले ही बताया, मान लेते हैं सूर्य है, तो सूर्य की किरणें कहाँ, इक्वेटर और इसके आसपास क्या पड़ रही हैं, लंबवत पड़ रही हैं, और इसकी वजह से यहां पर टेम्परेचर क्या होता है, ज्यादा होता है, ठीक। यहां पर टेम्परेचर क्या होता है, कम होता है। तो यहां पर जब स्थल का टेम्परेचर कम है तो जल का भी टेम्परेचर कम होगा। तो जो ध्रुवीय क्षेत्रों में जलधाराएं उत्पन्न होती हैं वह क्या होंगी, ठंडी, और जो जलधाराएं यहां पर उत्पन्न होंगी वह क्या होंगी, गर्म। वह क्या होंगी, गर्म। तो ठंडी जलधाराएं कहां उत्पन्न होंगी, ध्रुवीय क्षेत्रों में। गर्म जलधाराएं कहां होंगी, विषुवत रेखा के आसपास, विषुवत रेखा के आसपास। तो ध्रुवीय क्षेत्र की जो जलधाराएं हैं जब ये ठंडी होंगी, कहीं पर ये जब जाएंगे तो इन जलधाराओं में क्या होंगे, बर्फ के बड़े बड़े टुकड़े होंगे, बर्फ के बड़े बड़े टुकड़े। आप सब लोगों ने एक मूवी देखा होगा टाइटेनिक। तो टाइटेनिक मूवी में हम देखते हैं कि एक कपल जब रोमांस कर रहा होता है उसी समय, है ना, एक बड़ा सा बर्फ का टुकड़ा उनके सामने आकर खड़ा हो जाता है। इतना बड़ा बर्फ का टुकड़ा कि टाइटेनिक जहाज टकरा कर हादसाग्रस्त हो जाता है, है ना, ठीक है। तो आखिरी बर्फ का टुकड़ा कहां से आया था? ये ध्रुवीय क्षेत्र से आने वाली एक समुद्री जलधारा जिसका नाम था लेब्राडोर, लेब्रा, इसके माध्यम से कहां से, आर्कटिक क्षेत्र से लाई जा रही थी दक्षिण की ओर, और उसी से टकरा गया।
तो जब भी ये दो ध्रुवीय क्षेत्र से आने वाली जलधाराएं हैं जिनमें बर्फ के टुकड़े होते हैं, जब ये किसी क्षेत्र में जाती हैं तो टेम्परेचर को 5 से लेकर 7 डिग्री सेल्सियस कम कर देती हैं। इसका क्या मतलब हुआ, मान लेते हैं ये कोई महाद्वीप है और यहां पर अभी नॉर्मल टेम्परेचर है, इसी समय यहां पर ध्रुवीय क्षेत्र से एक ठंडी जलधारा आ जाए तो यहां का टेम्परेचर क्या करेगा, 5 से लेकर 7 डिग्री सेल्सियस डाउन कर देगा। आपके घर के सामने से कोई नदी बहने लगे जिसमें एकदम ठंडा ठंडा पानी हो, क्या आपको एसी की जरूरत पड़ेगी? आप क्या करोगे, वहीं रखोगे पंखा, उधर से आने दो हवा और कहोगे ये लो नेचुरल एसी। यही तो होगा, यही तो होगा। अब देखो किसी की लाइट जाए, किसी का नेटवर्क प्रॉब्लम हो, मैं उसमें क्या करूं बताओ। ऐसे तो देश दुनिया में किसी ना किसी के साथ कुछ होता रहेगा, तो क्लास तो नहीं रुक सकती है। आप अगर आपके साथ कोई दिक्कत है तो आप क्लास छोड़ दीजिए, बाद में देख लीजिएगा। यहां तक बात क्लियर हो गई। अब बताइए विषुवत रेखा में जो जलीय क्षेत्र होगा, है ना, तो जो विषुवत रेखा में जलीय क्षेत्र होगा वो गर्म होगा। तो जहां पर ये विषुवत रेखा से गर्म जल ध्रुवों की ओर जब जाएगा तो ये क्या करेगा, टेम्परेचर को बढ़ा देगा, है ना। आप समझिए। तो विषुवत रेखीय क्षेत्रों में, विषुवत रेखीय क्षेत्रों से जो जलधाराएं उत्पन्न होती हैं वह किसी स्थान का स्थान का 5 से लेकर 8 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर बढ़ा देती है। जैसे यह हमारा है नॉर्थ अमेरिका, नॉर्थ अमेरिका के इस हिस्से में यहां से जो है कि एक जलधारा चलती है जिसका नाम है गल्फ स्ट्रीम। आगे चलकर जलधाराओं को हम और डिटेल में देखें। गल्फ स्ट्रीम, तो गल्फ स्ट्रीम क्या करती है, यहाँ का टेम्परेचर 5 से लेकर 8 डिग्री सेल्सियस तक बढ़ा दे। ठीक, इसका मतलब है कि किसी स्थान का टेम्परेचर इससे भी प्रभावित होगा कि वहां पर कौन सी जलधाराएं चलती हैं। क्या ये बात क्लियर हो गई?
अंजलि, भाई बहन सर थके लग रहे हैं ना, तो क्या करें? हाँ थक गए तो छुट्टी नहीं मिलेगी। <laughs> गुरु जी से ही कहो, गुरु जी आप थके लग रहे हो। नहीं नहीं मैं थका नहीं लग, नहीं गुरु जी लग रहे हो। और सब लोग ऐसे ही बोल रहे हैं, हाँ थके लग रहे हो गुरु, थके लग रहे हो। गुरु जी भी सोचने में पड़ जाए, हाँ लग तो रहा है थका, बार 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 कुर्सी में बैठ रहे हैं। मोहम्मद साहिल जी, प्रश्न तो आपका अच्छा है, इसका उत्तर हम एक आध महीने बाद देंगे, हमें भी रिसर्च करने दीजिए। इनका प्रश्न ये है कि सर जब ठंडे क्षेत्र से बाष्पीकरण नहीं होता तो आखिर फ्रिज से बाष्पीकरण क्यों होता है? आप दरअसल गलत समझ रहे हैं, उसको बाष्पीकरण नहीं कहते बच्चे। फ्रिज से अगर बाष्पीकरण होता तो उसमें सब्जियां फ्रेश नहीं रहती। क्या होता है फ्रिज में बताते हैं। फ्रिज में यह होता है, फ्रिज में दरअसल यह होता है कि जब आप फ्रिज को खोलते तो उसके अंदर एक हीट रहती है, सॉरी उसके अंदर एक ठंडी हवा रहती है, जो कि गर्म हवा के संपर्क में, जैसे आपने खोला गर्म हवा अंदर, गर्म और ठंडी हवा जब प्रवेश करती है तो आपको भाप जैसी संरचना वहां पर दिखाई देती है। तो उसको बाष्पीकरण होना मत कहिए, वह कहिए कि जो बर्फ है वह बर्फ क्या होती है, उसकी जो बर्फ का जब टेम्परेचर किसी भी कारण से कम होता है, जैसे हम फ्रिज को बार-बार खोलते और बंद करते रहते हैं, इसके वजह से उसमें जो गर्म हवा होती है उसको वो बाहर ढकेलने का प्रयास कर रही होती है ठंडा करके, समझे? सही है, मैं आप लोग सही कह रहे हो, तो थका थका तो मैं लग रहा हूं। चलिए, तो जिस तरह से हमने ये देखा कि ठंडी जलधाराओं का प्रभाव होता है, अब मुझे बताइए इसी तरह से कुछ हमारी प्रचलित पवनें होती हैं। प्रचलित पवनें, प्रचलित पवनों का मतलब है कि विंड्स का सर्कुलेशन होना।
विंड का सर्कुलेशन। अगर प्रचलित जो पवनें हैं या हवाएं, है ना, अगर ये ठंडी होंगी तो किसी स्थान का टेम्परेचर कम कर देंगी और गर्म होंगी तो ज्यादा कर देंगी। जैसे लू क्या है, लू क्या है, एक गर्म हवा है। अगर हम अभी हिमालय क्षेत्र में चले जाएं तो हिमालय क्षेत्र में या हिमालय के उत्तर ठंडी हवा चलेगी। तो जहां पर ये ठंडी और गर्म हवाएं चलती हैं उसी के हिसाब से टेम्परेचर को कम और ज्यादा करते हैं। ठंडी हवाएं टेम्परेचर को 10 से लेकर 12 डिग्री सेल्सियस तक टेम्परेचर को कम कर देती हैं। लू जो है कि 7 से 8 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर को बढ़ा देती है। ठीक है, तुम लोग सही में बहुत बदमाश हो, हैं? खुद से लिख रहे हैं, छुट्टी होगी, अभी करवाते हैं छुट्टी। आज छह बजे तक क्लास होगी, जब तक निर्देश सर आके क्लास चालू नहीं कर देंगे तब तक क्लास होगी, करवाते हैं तुम्हारी छुट्टी। क्लियर? तो हमने क्या समझा? हमने ये समझा कि किसी स्थान का टेम्परेचर कई कारकों पर निर्धारित कर। तो हमारा अगर कोई जिला है, कोई राज्य है, मान लो ये हमारा जिला है, तो इसका टेम्परेचर कितना होगा ये सिर्फ इस पर डिपेंड नहीं करेगा कि इसका अक्षांश कितना है, ये इस पर डिपेंड नहीं करेगा कि यह कितनी ऊंचाई पर है, ये सिर्फ इस पर डिपेंड नहीं करेगा हवाएं कैसे चलती हैं, बल्कि सभी चीजों के सम्मिलित प्रभाव पर यह डिपेंड करे। पॉइंट टू बी क्लियर? हाँ, पॉइंट टू बी क्लियर। देखिए, ये हमें रोहन ने सिखाया था कि ऐसा करने से ऐसा होता है। <laughs> आई आई ठीक है। तो हीट बजट, बजट सबसे हम पहले से ही परिचित हैं, है ना। बजट का क्या मतलब होता है? बजट का मतलब होता है आय व्यय का ब्यौरा। जैसे आपका एक बजट आप लोगों ने बना रखा है, आप लोगों ने एक बजट बना रखा है कि भाई मंथ में हमें पाँच सौ रुपये एक हज़ार रुपये मिलता है, उसी पाँच सौ एक हज़ार रुपये में डेटा भी रिचार्ज करना है, है ना, कभी कभी गोलगप्पे भी खाने हैं, और गोलगप्पे खाते हैं तो कभी कभी समोसे खाने का भी तो मन कर ही जाएगा। गुरुजी कोई किताब बता देते हैं, कोई मैगजीन बता देते हैं, कोई एटलस खरीदने के लिए कह देते हैं, वो भी करना है। तो आप हर चीज़ को क्या करते हो?
मैनेज करते हो, है ना। तो आपका एक बजट है। अगर इस बजट में आने की क्रिया ज्यादा हो, मतलब मम्मी पापा डेली जगह सोचो और कहें बच्चा इधर आओ, हाँ पापा क्या पढ़ रहे हो, एनसीईआरटी, अरे मास्टर साहब सही से पढ़ा रहे हैं कि नहीं, बड़े अच्छे से पढ़ा रहे हैं, हाँ, ये लो दो सौ रुपये डेली ऐसी एनसीईआरटी की क्लास में आपको दो सौ रुपये मिले, सोचो आप तो क्या हो जाओगे, अमीर हो जाओगे। लेकिन ऐसा होता नहीं, आप अपने बच्चों के साथ ऐसा कीजिएगा, है ना। अब सोचो आय अगर आपकी अधिक हो जाए और आप अगर उसको बचा कर ले जाओ, पैसा बचा ले जाओ, है ना, तो क्या होगा, आप अमीर बन जाओगे। और कहीं उल्टा हो जाए कि पैसा तो कहीं से आ ही नहीं रहा, खर्चे हमने बहुत से पाल लिए हैं, अभी तक अपना डेटा रिचार्ज नहीं हो पा रहा था, तब तक हमारी किसी से दोस्ती हो गई, उसने भी बोला, है ना, बाबू सोना करके कि डेटा खत्म हो रहा है, वीडियो कॉल तो नहीं हो पाएगा। आपने कहा ऐसे कैसे नहीं हो पाएगा, अभी रुको, हमारे पास जमा पूंजी कुछ बची हुई है, आपने रिचार्ज कर दिया। अब रिचार्ज कर दिया, आपका बजट क्या कर जाए, हो जाएगा, गड़बड़ा जाएगा। तो देखिए आपका बजट है, इसी तरह से आपके परिवार का बजट है, इसी तरह से आपके गांव का भी बजट होगा, इसी तरह से आपके जिले का बजट होगा, ठीक है। और इसी तरह सागरी प्रभाव भी लिखवा दिया भैया, पहले लिखवा दिया, फिर से लिखवा देंगे। क्या भैया जी आप भी, यादव जी भैया, अरे भैया जी आप लिख लेंगे, यादव जी भैया हमको पूरा भरोसा भैया लिख लेंगे। आइए, तो हाँ, हम क्या कह रहे थे कि हर व्यक्ति का बजट है, देश का बजट है, है ना, सबका बजट है। इस बजट में क्या होता है, जब आय और व्यय संतुलित होता है तो हमारा बजट संतुलित रहता है। अब हमारा और आपका जो बजट है ये तो गड़बड़ा सकता है, है ना, क्योंकि हम लोग क्या कर देते हैं, गड़बड़ कर देते हैं। मम्मी पापा ने बोला जाओ एनसीईआरटी अच्छे से पढ़ना और एनसीईआरटी के साथ जीएस कोर्स भी ले लेना। आपसे फिर किसी ने बोला मीठी आवाज में, एक बात बताओ, रुचि एनसीईआरटी में भी अच्छे से पढ़ाते हैं? आपने कहा हाँ अच्छे से तो पढ़ा। तो एक बात बताओ, थोड़ा सा मेहनत कर लोगे, और गुरुजी बार बार कहते ही हैं, कि अगर आपको सिलेक्शन लेना है तो किसी कोर्स की जरूरत नहीं है। हाँ, कहते तो हैं गुरु। तो क्या तुम अपने आप को इतना कमजोर समझते हो या समझती हो? आपने कहा बिल्कुल नहीं। कहीं ऐसा करो, हमारे लिए एक टेड्डी ले आओ, टेड्डी बेयर, है ना, हम उसको अपन आपकी याद में रखेंगे। आप गए, आपने पांच हजार रुपए का टेड्डी खरीद लिया। क्या किया, टेड्डी खरीद लिया, टेड्डी बियर टाइप का, वो पता नहीं क्या क्या होता है, भालू वालू। जीएस का कोर्स आपने नहीं लिया। तो अब क्या हुआ, आपने खुद डिसाइड किया आपको क्या करना क्या नहीं करना है। प्रकृति में ऐसा नहीं होता, ये तो आपने क्या किया है। तो आप अपना बजट गड़बड़ कर सकते हो, आपके अंदर इमोशन उठ सकते हैं, वो आप अपने रास्ते से भटक सकते हो, है ना। टेड्डी बेयर खरीदवा दिया आपने या खरीद लिया आपने, अब उस टेड्डी बियर पर नाम किसी और का लिखा हुआ है और वो लेबल चेंज होता रहेगा। हाँ, इसलिए कैरियर पर फोकस करो, बजट गड़बड़ाना नहीं चाहिए। बजट सिर्फ पैसे का नहीं है, बजट आपकी एनर्जी का है, बजट हमारे टाइम का है। अगर हमारा टाइम गड़बड़ाया, एनर्जी गड़बड़ाई, तो फिर अटेम्प्ट खत्म हो जाए। इसीलिए प्रकृति ने हमें सीख देने के लिए एक अपना बजट बनाया, जिसको बोलते हैं हीट बजट। अब देखिए, हमें हीट कहां से प्राप्त होता है? हमें हीट प्राप्त होता है सूर्य से। सूर्य से क्या आती हैं? किरणें आती हैं। ये जो किरणें आती हैं, इन्हीं से हमें क्या मिलता है? लाइट मिलता है, अर्थात प्रकाश मिलता है, और इन्हीं से हमें क्या मिलता है? हीट मिलता है। अब डेली एक क्रिया होती है कि डेली सूर्य की किरणों से हम हीट प्राप्त करते हैं, और डेली क्या होता है, यह हीट फिर जो है कि क्या होता है, पृथ्वी को प्राप्त होता है। और डेली पृथ्वी क्या करती है, इस हीट को वापस अंतरिक्ष में भेज देती, वापस अंतरिक्ष में भेज देती। आखिर प्रत्येक दिन सुबह सुबह हमें अच्छा महसूस होता है, हमको थोड़ा सा क्या हो गया, वॉइस तो ठीक है ना, वॉइस तो ठीक है तमन्ना जी, वॉइस तो ठीक है। अब देखो, अगर आपको कोई और वॉइस सुन के अगर तुम आए हो तो हमारी गारंटी नहीं है, हमारी आवाज़ ऐसी बेसुरी है और हम चिल्ला चिल्ला के बोल रहे हैं तब भी आपको नहीं है।
इस जनरेशन को वैसे हमारी आवाज़ कम नहीं लगनी चाहिए, इसलिए नहीं लगनी चाहिए कि ये जो जनरेशन है, इसको कोई भी आप नाम दे दो, ये पता नहीं कैसे बात कर लेते हैं घर के बीच में भी रहते रहते। हमारे परिवार में घटना घटी है ना, हम गए थे एक जगह लखनऊ, और हमें पता चला कि एक छोटा सा बच्चा है, वो सबके पास रहते हुए भी फोन पर लगा रहता है। हमने कहा नहीं ऐसी बात नहीं। हमारा मानवता से भरोसा उस दिन उठ गया जब हमने तीन चार लोगों को बुलाया था, उनके साथ हमारी मीटिंग हो रही थी, बातचीत हो रही थी, और वास्तव में फोन पर बात कर रहा था। उस दिन हमारा मानवता से भरोसा उठ गया कि नहीं, मानव अब कुछ भी कर सकता है। वो दोनों काम कर रहा था, है ना। आइए यहाँ आइए। तो हमने क्या कहा कि सूर्य से पृथ्वी क्या करती है, हीट को प्राप्त करती है और डेली वापस अंतरिक्ष को भेज देती है। इसी के कारण तो हमारे पृथ्वी का जो तापमान है, हमारे पृथ्वी और उसके वायुमंडल का औसत तापमान, औसत जो तापमान है वह 15 डिग्री सेल्सियस बना रहता है। वह क्या होता है, 15 डिग्री सेल्सियस बना रहता है। क्लियर? 15 डिग्री सेल्सियस बना। आप कल्पना कीजिए पृथ्वी किसी दिन नाराज हो जाए, मुंह फुला ले सूर्य से कि ना हमारी और आपकी कट्टी, आपने जो हीट भेजी है आज से ये हमारी हीट हुई, हम ना भेज रहे। आज सोचो 48 डिग्री सेल्सियस हमारे देश को हीट प्राप्त हुआ। अब पृथ्वी का ये भाग है कि ना सूर्य तुमसे कट्टी, हम जो है सर ऐसा उदाहरण दिए हो आपने, सभी मुझे ही घूर रहे हैं। अभी तक तो नहीं घूर रहे थे, अब जरूर घूरेंगे। दरअसल जरूरी तुम्हारे मन की बात थी जो तुम सब तक पहुंचाना चाहते थे। तो देखो भाई, ये जो हमने एग्जाम्पल दिया, ये कौन है, यादव जी भैया, इनका एग्जाम्पल था, इसका बाकी किसी से कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। आइए यहाँ पर आइए। तो हमने क्या कहा कि पृथ्वी कह दे कि नहीं हम नहीं भेज रहे हीट। अब सोचो अगर ये हीट ना भेजे तो सूर्य तो क्या करेगा, वो तो अपनी हीट को भेजेगा, और हीट भेजेगा तो टेम्परेचर कितना ज्यादा हो जाएगा।
तो हमारे यहां पर क्या होता है, आदान प्रदान होता रहता है और औसत टेम्परेचर लगभग 15 डिग्री सेल्सियस बना रहता है। तो यहां पर क्या हो रहा है, सूर्य की किरणें आ रही हैं, हीट लेकर आ रही हैं, ये हीट वापस अंतरिक्ष में भेज दिया जा रहा है। तो यह जो संतुलन है इसी को बोलते हैं हीट बजट। इसका मतलब क्या हुआ, सूर्य एवं सूर्य एवं पृथ्वी के बीच पृथ्वी के बीच ऊष्मा का जो आदान प्रदान होता है, जो आदान प्रदान होता है उसमें एक संतुलन देखने को मिलता है, एक संतुलन पाया जाता है। इसे ही इसे ही हीट बजट कहते हैं, इसे ही हीट बजट कहते हैं। क्लियर? यहां तक बात क्लियर हो गई? क्या हम समझ पाए हीट बजट क्या है? हम समझा लेंगे दूसरे शब्दों में, एक इमेज के माध्यम से हम चीजों को ड्रॉ कर लेते हैं। मैंने आपसे बार बार बोला है, आप जितना इमेज बनाओगे। अच्छा एक चीज और, एक चीज और, आप में से बहुत से लोग ज्योग्राफी ऑप्शनल के लिए बोल रहे थे, राइट? ज्योग्राफी ऑप्शनल के लिए। तो आज है शुक्रवार, रविवार को, रविवार ठीक है एक बजे, रविवार एक बजे, चूंकि जीएस की क्लास नहीं होगी तो रविवार एक बजे जो लोग ऑप्शनल में ज्योग्राफी लेना चाहते हैं वह वह क्या होंगे, जुड़ेंगे। सिर्फ वही लोग जुड़ेंगे जिन्होंने ज्योग्राफी ऑप्शनल लेने का मन बनाया। तो मैं आपकी संख्या देखूंगा, आपसे बातचीत करूंगा और फिर उसके आधार पर हम डिसाइड करेंगे कि बैच कब से स्टार्ट हो रहा है। हिंदी में क्या बोलते हैं हीट बजट को? हाँ, ऊष्मा बजट, हिंदी में बोलते हैं इसको ऊष्मा बजट। अब ये मत कहना कि सर बजट शब्द भी तो इंग्लिश है, है ना। तो बजट को हिंदी में क्या बोलते हैं? लेखा जोखा। लिख देना बच्चे, सही बता रहा हूं, कसम से, मम्मी कसम, मम्मी कसम। ऊष्मा बजट लिख दोगे, हीट बजट लिख दोगे, सब लोग जान जाएंगे।
हाँ ऐप पर ही क्लास होगी, ऐप पर होगी तो एक बजे जिन लोगों को ज्योग्राफी ऑप्शनल लेना है तो वो लोग मुझसे जुड़ेंगे। जिनको 2025, 2026, 2027, 2028 कभी भी देना है वो लोग जुड़ जाएंगे। चलिए अभी आइए, अभी आइए, यहाँ पर आइए, आगे आइए। तो मैं इसको मिटा रहा हूँ, समझिए इसको, ये जो मैंने टेक्स्ट लिखा है इसको मैं मिटा रहा हूँ। तो हमने क्या कहा, ये हमारी पृथ्वी और इस पृथ्वी के ऊपर हम बना देते हैं वायुमंडल। एक ही तरफ बनाते हैं, चारों तरफ है वायुमंडल तो बनाने में समय ज्यादा लगेगा। ये हमने वायुमंडल बना, यहां पर हमने सूर्य बनाया, इमेज बना लीजिए। सूर्य से ये जो किरणें आ रही हैं इनको ही हम क्या बोलते हैं, इंसोलेशन बोलते हैं, राइट, इंसोलेशन। अब ये जो इंसोलेशन आया इससे आया हीट। अब यहां पर मान लो सूर्य से आने वाली इंसोलेशन 100 यूनिट है, यूनिट मान लो, जैसे हम कहते हैं कि मान लेते हैं कि हमें 100 रुपये मिला, अब 100 रुपये ही तो नहीं मिलता, वो 1000 रुपए, लेकिन वो 100% मान सकते हो। तो मान लो सूर्य से आने वाली हीट 100% है, तो 100% अगर हीट आई तो ये पृथ्वी क्या करेगी, 100% हीट को वापस कर दिया जाता। 100% आया, 100% गया, हीट बजट क्या है, संतुलित। हीट बजट क्या है, संतुलित। क्लियर, यहां तक क्लियर, यहां तक क्लियर। तो क्या हम, अगर हमसे कोई पूछे कि हीट बजट क्या है तो हम बता सकते हैं ना, बता सकते हैं। मुझे 2 मिनट का समय दीजिए भाई बहनों, मुझे 2 मिनट का समय दीजिए, मुझे 2 मिनट का समय दीजिए, थोड़ा सा 2 मिनट का समय दीजिए।
क्लियर है यहां तक? आइए आइए इसको थोड़ा सा हम एक इमेज से समझते हैं कि ऐसे काम कैसे करते हैं। बस एक इमेज बना लीजिए, उसी से पूरी बात हमारी क्लियर हो जाएगी। ठीक है भाई बहनों, तो ये हमारी पृथ्वी रही भाई बहनों, और इस पृथ्वी के चारों ओर एक वायुमंडल बना लीजिए। ऊपर खोपड़ी पर बना लीजिए इधर सूर्य। हमारा मन हम सूर्य को इस तरह बनाएं। यहां से सूर्य की किरणों को लाइए, ठीक, ये सूर्य किरणें आ रही, ठीक। हमने देखा था कि सूर्य से आने वाली जो किरणें हैं, है ना, ये जो सूर्य से आने वाली किरणें हैं, यह लघु तरंग विकिरण के रूप में आती है। और यह है हमारा वायुमंडल।
मान लेते हैं कि लघु तरंग विकिरण पूरा 100 यूनिट है, अर्थात सूर्य से चलने वाली किरणें को हम 100 यूनिट मान लेते हैं। तो उससे क्या होगा, हम इस बजट को जैसे मान लेते हैं आपके यहाँ पर जो भी पैसा का लेन देन होता है तो वो लाखों में हो सकता है, करोड़ों में हो सकता है, है ना। तो आप उसको समझने के लिए मान लेते हो कि भैया सौ रुपए है, तो सौ रुपए मान लो एक लाख किसी की इनकम है तो आप हिसाब सौ रुपए में भी कर सकते हो। दस रुपए का मतलब क्या होगा, लाख रुपए के हिसाब से दस हजार हो जाएगा, ठीक है। इसी तरह से अब मान लो जो सूर्य से आने वाली किरणें हैं उनको हमने मान लिया इस तरह से आ रही है, ये हंड्रेड यूनिट है। हंड्रेड यूनिट जब सूर्य की किरणें चलती हैं तो ध्यान दीजिएगा कि यह हंड्रेड यूनिट यहां तक आई, यहां तक आई। अब इसके आगे है वायुमंडल। तो जो वायुमंडल है, इस वायुमंडल से क्या होता है, सूर्य की किरणें परावर्तित होती हैं। क्या आपने प्रकाश को, लाइट को परावर्तित होते देखा है? आप कांच पर कोई टॉर्च या रोशनी डालते हो तो वहां से सूर्य की किरणें क्या होती हैं, परावर्तित हो जाती हैं, रिफ्लेक्ट हो जाती हैं। हमने देखा है ऐसा। ठीक इसी तरह से सूर्य की किरणें जब यहां पर वायुमंडल में आती हैं तो वायुमंडल में यह इसकी कुछ मात्रा टकरा कर क्या होती है, वापस हो जाती है। अब ध्यान देना, ऐसे ही बनाना जैसे मैं बना रहा हूं, और एक कुछ ऐसे यूनिट ऐसे वापस करो, टकरा कर ये क्या हो गई, वापस हो गई। ये जो वापस हो रही हैं यह कितनी है, तो वायुमंडल से टकराकर टकरा टकराकर 35 यूनिट क्या हो जाता है, अगर मान लो 100 यूनिट आ रहा था जो कि हमने यहां पर लिखा है, तो 35 यूनिट क्या हो जाता है, वापस अंतरिक्ष में चला गया, वापस अंतरिक्ष में चला गया। वायुमंडल एवं पृथ्वी से टकराकर, पृथ्वी से टकराकर, है ना, कहां चला गया, रुकिए मैं इसको सीधा कर दे रहा हूं, नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाए, है ना। हमने कहा जो 35 यूनिट है यह वायुमंडल व पृथ्वी की सतह से टकराकर, पृथ्वी की सतह से टकराकर क्या हो गया, अंतरिक्ष से वापस चला गया। क्या हम लोग जब मरुस्थलीय क्षेत्रों में, जैसे अगर हम राजस्थान अभी जाएं अगर हम राजस्थान में जाएं और वहां पर बालू के ढेर हम देखते हैं तो हमें देखने में दिक्कत नहीं होती। आपको नहीं लगता बालू में जब रेत सूर्य का प्रकाश पड़ता है तो बड़ा चमकता है, हमें तुरंत जो है कि चश्मा लगाना पड़ता है। आपने देखा है बालू के टीलों पर जब सूर्य का प्रकाश पड़ता है चमक उत्पन्न होती है कि नहीं? ठीक इसी तरह से जब आप बर्फीले क्षेत्रों में जाते हो तो आपको नहीं लगता वहां पर प्रकाश बड़ा तेजी से परावर्तित हो रहा होता है, बड़ा चमक होता है, इसीलिए हमें चश्मा लगाना पड़ता है। देखे होंगे आप लोग, ये देखे होंगे। ये क्या हो रहा है? सूर्य का जो किरणें आ रही थी वह परावर्तित होती हैं। क्या होती हैं? परावर्तित होती हैं। ठीक है, ठीक है। अब देखिए, तो इसमें जो 35 यूनिट परावर्तित होता है, इसमें से 6 यूनिट, 6 यूनिट किससे हो रहा है, है ना, वायुमंडल की ऊपरी परत से। लिखते चलिएगा, वायुमंडल की ऊपरी जो परत है। अच्छा, वायुमंडल की ऊपरी परत हम पहले ही जान चुके हैं, इसका मतलब किसकी बात हो रही है? बाह्यमंडल की बात हो रही है या आयन मंडल की बात हो रही है। तो 6 यूनिट सबसे ऊपरी वायुमंडल से टकराकर चला गया। यह वाला है 27 यूनिट, 27 यूनिट ये किससे टकराकर वापस जा रहा है? तो बादलों से। बादल, और बादल कहां होते हैं? अपेक्षाकृत निचले सतहों। तो ये कितना हो गया? 27 और 6 33। और यह जो बचा हुआ 2 यूनिट है, ये किससे होता है? पृथ्वी की सतह से, पृथ्वी की सतह से। अर्थात जो हमने बताया बालू के क्षेत्र हैं या फिर जो बर्फ का क्षेत्र जिससे सूर्य का प्रकाश परावर्तित हो सकता है, तो 2 यूनिट पृथ्वी की सतह से क्या हो गया? यह परावर्तित हो गया। ये सब क्या हो रहा है? परावर्तित हो रहा है। कितना? 35 यूनिट। अब ये जो 35 यूनिट वापस चला गया अंतरिक्ष में, ये क्या होगा? टकराकर परावर्तित हो गया। इसी को बोलते हैं पृथ्वी का एल्बिडो, पृथ्वी का एल्बिडो। तो एल्बिडो का मतलब क्या होता है? एल्बिडो का मतलब इंसोलेशन का वह पार्ट जो वायुमंडल से या पृथ्वी की सतह से टकराकर वापस चला गया। ध्यान दीजिएगा कि यह जो अंतरिक्ष में वापस जा रहा है वह परावर्तित होकर जा रहा है, और जब तक सूर्य की किरणों का अवशोषण नहीं होगा तब तक उनसे कोई हीट उत्पन्न नहीं होगी। सूर्य की किरणें, जैसे मैंने यह ब्लैक कलर का टी शर्ट पहना है, इसको पहनकर अभी मैं छत पर चला जाऊं तो ये क्या करेगा? ये प्रकाश को एब्जॉर्ब कर लेगा, तो अवशोषित कर लेगा, तो हमें मिलेगा बहुत ज्यादा गर्मी लगेगी। लेकिन अगर मैं लाइट कलर का कोई चीज पहनकर जाऊं और वह क्या करे, सूर्य की किरणों को वापस कर दे, तो जब तक हीट का एब्जॉर्प्शन नहीं होगा तब तक हमें गर्मी महसूस नहीं होगी। आप में से किसी ने अभी कुछ देर पहले पूछा था कि सर पानी की टंकी पानी की टंकी का पानी गर्म क्यों हो रहा है? मैं आपसे कहता हूं, आपका पानी की टंकी अगर प्लास्टिक की है तो उसमें कई तरह के फॉइल पेपर आते हैं, अर्थात फॉइल पेपर का मतलब है पैक, टंकी को पैक करने वाला, उसका कपड़ा आता है, उसको लगा दीजिए, वह ऊपर से चांदी की तरह होता है। वो क्या करेगा, सूर्य के प्रकाश को रिफ्लेक्ट कर देगा, पानी का, आपके टंकी का पानी कभी गर्म नहीं होगा। क्यों? क्योंकि उसने हीट को क्या कर दिया, रिफ्लेक्ट कर दिया। तो ये जो 35 यूनिट है इसको हम पृथ्वी का एल्बिडो बोलते हैं। एल्बिडो का मतलब है सूर्य की प्रकाश का वह मात्रा जो वापस कर दिया गया। जैसे मान लो, मान लो मैं आपके पास आया है ना, और मैंने कहा कि भैया बहुत गरीबी है। मैं गुरुजी कितनी गरीबी? हमने कहा बहुत गरीबी, कुछ पैसा दे दो। आपने कहा कि लो गुरुजी 100 रुपए। हम खुश हो गए। हमने कहा अरे भैया इसमें तो 2-4 दिन हम खूब गोलगप्पे खाएंगे। आपने सुना क्या खाएंगे? गोलगप्पे। क्या गुरुजी इधर लाओ। आपने 35 रुपए उसमें से ले लिए। कहने अकेले अकेले गोलगप्पे खाओगे? नहीं, 35 रुपए दो। तो अगर आपने मुझसे 35 रुपए वापस ले लिए तो क्या मैं उसका उपयोग कुछ कर पाया? आपका देना और ना देना मेरे लिए बराबर हो गया। क्लियर? यहां तक बात क्लियर? यही बात यहां पर लागू हो जाती है। क्लियर? अब देखिए, अब बताइए बचा कितना, बचा कितना? तो बचा, अब देखिए बचा कितना, 65 यूनिट है ना। ये देखना कलर दिख रहा है क्या? हमने कहा नहीं दिख रहा, ये नहीं दिख रहा। ये कलर दिख रहा है क्या? नहीं दिख रहा, ये भी नहीं दिख रहा। ओके कोई बात नहीं, इसको ले लेते हैं। तो हमने कहा 100 यूनिट था, 35 यूनिट चला गया, बचा कितना? 65 यूनिट। कितना? 65 यूनिट। अब देखिए होता क्या है, ये जो वायुमंडल है ना, ये वायुमंडल ऐसे कर दो, ये सूर्य से आने वाले 14 यूनिट का क्या करता है, अवशोषण करता है। क्या करता है? 14 यूनिट का इसने कर लिया अवशोषण, एब्जॉर्प्शन कर लिया। अब ध्यान दीजिए, 14 यूनिट का इसने जो अवशोषण किया, तो हीट का जब भी सूर्य की प्रकाश का अवशोषण होगा गर्मी बढ़ेगी। क्या होगी? गर्मी बढ़ेगी। तो 14 यूनिट का अवशोषण किसने किया? वायुमंडल ने।
अब बताइए, चौदह यूनिट का अवशोषण वायुमंडल ने कर लिया, अर्थात ये अंतरिक्ष, यह जो है कि पृथ्वी की सतह तक आ ही नहीं पाई और वायुमंडल धीरे धीरे गर्म होने लगा। अब समझिएगा, अब समझिएगा कि जैसे सुबह होती है, आजकल सात से आठ बजे, सात से आठ बजे भी आपको गर्मी लगती है क्या? अब गर्मी का समय है तो सात से आठ बजे आपको गर्मी लगती है क्या? अरे बताइए, लगती है कि नहीं लगती है क्या? ये गर्मी क्यों लगती है? क्योंकि सूर्य की जो प्रकाश का कुछ मात्रा का एब्जॉर्प्शन किसके द्वारा कर लिया गया? वायुमंडल के द्वारा। तो यह गर्मी। अब देखिए, अब दो चीजें हो रही हैं कि सूर्य की किरणें वायुमंडल से होते हुए आ रही हैं, कुछ को वायुमंडल एब्जॉर्ब कर रहा है और बाकी पृथ्वी की सतह तक आ रही है। यहां पर आइए, बचा कितना यूनिट? बचा इक्यावन यूनिट। यह इक्यावन यूनिट कहां तक आता है? पृथ्वी की सतह तक, पृथ्वी की सतह तक यह आया। और पृथ्वी की सतह तक आया तो पृथ्वी की सतह पर क्या हुआ? इसका अवशोषण हुआ। तो अब पृथ्वी क्या कर, पृथ्वी की सतह भी क्या होगी? गर्म होने लग जाए। पृथ्वी की सतह भी क्या हो गई? गर्म ही हो गई, हो गई। अब जब पृथ्वी की सतह ने इसको एब्जॉर्ब कर लिया तो ये गर्म हो गई। लेकिन ये गर्म पृथ्वी की सतह कब तक होगी? जब तक इसको सूर्य का प्रकाश मिल रहा है। जब सूर्यास्त हो, जैसे सूर्य का प्रकाश जैसे जैसे पृथ्वी क्या कर रही होगी, हीट प्राप्त कर रही होगी, गर्म हो रही होगी, और गर्म होने के साथ साथ कुछ हीट वह वायुमंडल में अंतरिक्ष में वापस भेजना चालू कर देती होगी। तो यहां पर क्या हो रहा है, देखो मैं इधर बना दे रहा हूं, है ना, यहां पर ऐसे, ठीक, ऐसे ऐसे, है ना। तो पृथ्वी सतह जैसे जैसे गर्म हो रही होगी वह कुछ हीट अपना वायुमंडल में छोड़ती चलेगी। जैसे तवा है, हम तवा को रखते हैं गैस पर, उसको गर्म करते हैं, सिर्फ तवा गर्म होता है या उसके संपर्क वाली वायु भी कुछ कुछ गर्म होने लगती है, तो तवा भी अपना हीट क्या कर रहा होता है, वायु को दे रहा होता है। तो जैसे जैसे पृथ्वी गर्म होगी वह अपनी हीट को ट्रांसफर करते चलेगी। लेकिन पॉइंट अभी बस ये है कि अगर हम देखें तो चौदह यूनिट जो है कि यहां पर आया और इक्यावन यूनिट यहां पर आया। इस पैंसठ यूनिट का क्या हुआ, एब्जॉर्प्शन हुआ, अवशोषण हुआ। इसी की वजह से हमारी पृथ्वी की सतह और वायुमंडल गर्म हुआ। लेकिन जो वायुमंडल मेन गर्म होता है वह कब होता है? इस चौदह यूनिट से इसको कुछ नहीं मिलेगा। होगा क्या, यह जो इक्यावन यूनिट्स है इक्यावन यूनिट। यह जब क्या होगा, इसी में से चौंतीस यूनिट, समझिएगा, इसी में से चौंतीस यूनिट क्या होता है, यह धीरे धीरे पृथ्वी भेज रही होती है। जैसे जैसे पृथ्वी गर्म हो रही है, कुछ कुछ यूनिट वह वायुमंडल को अंतरिक्ष में भेजने का प्रयास करती है। पृथ्वी हीट को अंतरिक्ष में भेज रही है, लेकिन बीच में क्या मिलता है, वायुमंडल। तो चौंतीस यूनिट का वायुमंडल, अच्छा ये जो चौंतीस यूनिट है क्या है, इसको हम क्या बोलेंगे, पार्थिव विकिरण। मैंने पिछली क्लास में बताया था कि पार्थिव विकिरण का मतलब क्या है कि जब पृथ्वी अपनी ऊष्मा को अंतरिक्ष में भेजती है उसको बोलते हैं पार्थिव विकिरण। और पार्थिव विकिरण कितना करेगा, यह चौंतीस इक्यावन यूनिट, इक्यावन जो इसको प्राप्त हुआ पूरा भेजेगा। तो इसमें से चौंतीस यूनिट का अवशोषण, एब्जॉर्प्शन कौन कर लेता है, वायुमंडल। वायुमंडल। तो वायुमंडल ने जब इसको यह चौंतीस यूनिट का एब्जॉर्प्शन करेगा तो वायुमंडल क्या हो गया, वायुमंडल के पास कितना हो गया, चौंतीस ए चौदह ए, अड़तालीस यूनिट। तो वायुमंडल का इधर लिख देते हैं इधर, तो वायुमंडल के पास कितना आया, वायुमंडल के पास आया चौदह प्लस चौंतीस, है ना, कितना, अड़तालीस यूनिट। अब इस अड़तालीस यूनिट से वायुमंडल क्या हो गया, गर्म हो गया। अब प्रश्न आपका ये आएगा कि सर फिर ये सत्रह यूनिट कहां गया, तो इसका जो सत्रह यूनिट है यह कहां चला जाता है, अंतरिक्ष में चला, ये डायरेक्ट चला गया अंतरिक्ष में। और अंतरिक्ष में चला जाने का मतलब है कि ये वायुमंडल इससे गर्म नहीं होगा, वायुमंडल गर्म होगा इसी अड़तालीस यूनिट से। तो इसका मतलब है कि जो वायुमंडल की गर्मी हमें महसूस होती है इसी अड़तालीस यूनिट से महसूस होती है। और इसमें सबसे बड़ा रोल किसका है, पार्थिव विकिरण का, क्योंकि इसी पार्थिव विकिरण से चौंतीस यूनिट वायुमंडल को भेजा गया और इसको क्या कर लेता है, एब्जॉर्ब कर लेता है। अब देखिए तो यहां पर क्या हुआ, पैंसठ यूनिट आया, चौदह यूनिट जो है मिला वायुमंडल ने अवशोषित कर लिया, इक्यावन यूनिट को पृथ्वी की सतह तक आने दिया। पृथ्वी की सतह जैसे जैसे गर्म हो रही है वह अपनी हीट को फिर से अंतरिक्ष में भेजना चालू करती है। इसकी चौंतीस यूनिट का जब पृथ्वी अंतरिक्ष में भेज रही थी, पार्थिव विकिरण कर रही थी, तो चौंतीस यूनिट का और एब्जॉर्प्शन कौन कर लेगा, ये वायुमंडल कर लेगा। और वायुमंडल के पास हो गया अड़तालीस यूनिट्स, और यह सत्रह यूनिट जो इसका बचा हुआ है यह अंतरिक्ष में सीधे चला जाएगा। और वायुमंडल भी क्या करेगा, जब सूर्यास्त हो जाएगा उसके बाद तेजी से उसने जो ये अड़तालीस यूनिट रोका था उसको अंतरिक्ष में भेज देगा। तो अड़तालीस यूनिट्स इसको प्राप्त कब से हुआ, प्राप्त कब से हुआ? सूर्योदय से इसको प्राप्त होना चालू हो जाता है। और वापस कब भेजता है? तो यह भोर तक क्या कर देता है, भोर तक ये 48 यूनिट वापस भेज चुका होता है और सूर्योदय के बाद ये क्या करता है, प्राप्त करता है। ठीक है, क्या ये बात समझ पाए? तो 100 यूनिट आया और 100 यूनिट क्या हो गया, चला गया। यही है हीट बजट। कितना आसान है, कितना शानदार है, कितना जानदार है। करंट अफेयर्स की क्लास देख रहे हैं ना आप लोग? आप सब लोग करंट अफेयर्स की क्लास देख रहे हैं कि नहीं? ठीक, चलें, ठीक, आइए फिर से इसको अलग स्लाइड में समझाता हूं। यह है सूर्य। इस सूर्य से क्या हुआ, 100 यूनिट आया, 100 यूनिट क्या हुआ, भेजा गया ना, भेजा गया। किधर की ओर भेजा गया? पृथ्वी की ओर, पृथ्वी की ओर। अब जब पृथ्वी की ओर भेजा गया तो इसमें से वायुमंडल, वायुमंडल एवं पृथ्वी की सतह से, एवं पृथ्वी की सतह से क्या हुआ, 35 यूनिट, 35 यूनिट है ना, परावर्तित हो गया। क्या हो गया, परावर्तित हो गया। 65 यूनिट क्या हुआ, इसका अवशोषण हुआ। जो परावर्तित नहीं हो पाया उसका क्या हुआ, अवशोषण। इसमें से 14 यूनिट का अवशोषण किसके द्वारा हुआ, वायुमंडल के द्वारा। और 51 यूनिट का अवशोषण किसके द्वारा हुआ, पृथ्वी के द्वारा। ठीक, अब देखिए यह है ना, बाद में या फिर दोपहर के बाद में, दोपहर के बाद में इसे भी, इसे भी क्या किया जाएगा, अंतरिक्ष में, अंतरिक्ष में भेजा जाएगा। क्या किया जाएगा, अंतरिक्ष में भेजा जाएगा। अब समझिए, अंतरिक्ष में क्या किया जाएगा, भेजा जाएगा। ठीक, तो ये है हमारी पृथ्वी, इसको मिला 51 यूनिट, और ये है वायुमंडल, इसके पास है 14 यूनिट। अब पृथ्वी क्या करेगी, इस 51 यूनिट्स को भेजेगी तो 17 यूनिट डायरेक्ट कहां आ गया, यह है अंतरिक्ष, अंतरिक्ष में आ गया। अब बचा कितना, चौ जो है कि 34 यूनिट। तो यहां पर जो वायुमंडल है इसने क्या किया, 34 यूनिट को रोक लिया। तो इसके पास कितना होगा वायुमंडल के पास, यह हो गया 48 यूनिट। और ये जो 48 यूनिट है इसको क्या होगा, सूर्यास्त के बाद, सूर्यास्त के बाद इसे वायुमंडल क्या करेगा, वायुमंडल क्या करेगा, अंतरिक्ष में भेज देगा। अंतरिक्ष में क्या करेगा, और इस तरह से जब अंतरिक्ष में चला गया तो देखो 48 यूनिट ए, 17 यूनिट ए, तो अंतरिक्ष में क्या हुआ, कितना गया, 48 प्लस जो है कि 17 बराबर 65 यूनिट। 35 यूनिट पहले ही जा चुका था, 65 यूनिट 8, इसका मतलब क्या है, प्राप्त कितना हुआ, 100 यूनिट, है ना, और वापस कितना गया, वो अभी 100 यूनिट। ठीक, दूसरे शब्दों में अगर आप प्राप्ति को इस रूप में देखो, है ना, कि वायुमंडल एवं, ताकि अलग रहे, वायुमंडल एवं पृथ्वी ने 65 यूनिट का क्या किया, अवशोषण किया, अवशोषण किया, और इसे पुनः सूर्योदय से पुनः सूर्योदय से पहले से पहले अंतरिक्ष में भेज दिया, अंतरिक्ष में भेज दिया, भेज दिया। तो प्राप्ति कितनी थी, 65, और वापस कितना हुआ, 65। तो यहां पर क्या हो गया, बैलेंस कितना रहा, जीरो। इसी के कारण भोर के समय हमें क्या होता है, ठंडक का एहसास होता है, हमें सबसे कम गर्मी लगती है। एकदम क्लियर होना चाहिए, क्रिस्टल क्लियर होना चाहिए।
एकदम क्लियर होना चाहिए। साइड में हट गया हूं, नोट कर लीजिए। मैं ये बात नहीं कह रहा हूं, आप में से एक नहीं कम से कम हजार स्टूडेंट ये बता चुके हैं कि सर आप ही से ज्योग्राफी हम समझ पाए, आज तक हमें कोई समझा नहीं पाया। इसलिए हमारे टीम मेंबर एक बात कहते हैं कि सर जो आपसे ज्योग्राफी नहीं समझ पाया ना, फिर उसे क्या करना होगा, माउंट किलिमंजारो पर जाना होगा और योगासन करना होगा, तब जाकर शायद है ना भगवान जो है कि दया करें और फिर समझ में आए। सत्रह यूनिट कहाँ गया भैया? पहले ही अंतरिक्ष में चला गया, देख लो, चला तो गया अंतरिक्ष में। एक व्यवहारिक एग्जाम्पल देता हूं एक स्टोरी के फॉर्म में, एक स्टोरी के फॉर्म में, उससे चीजें आपकी और क्लियर हो जाए। अच्छा, एक अब समझिए, मैं आपके पास आया, ठीक है, और मैंने कहा भैया बहुत गरीब है। आपने कहा गुरुजी क्या करें, तो हमने कहा कि सौ रुपये दे दीजिए। आपने कहा ठीक। आपने मुझे सौ रुपये मेरे तरफ देने के लिए हाथ बढ़ाया और मेरे मुंह से निकल गया वाह आज तो मजा आएगा, गोलगप्पे खाएंगे। अब गोलगप्पा सुन के आपके मुंह में आ गया पानी। आपने कहा गुरुजी गलत बात है ना, हम हमको भी पैसा दो, हमारे पास और पैसा है नहीं, हम भी गोलगप्पे खाएंगे। हमने कहा कि ठीक है। आपने मुझसे पैंतीस रुपए ले लिया, दिया, आपने हाथ बढ़ाया मेरी तरफ, पैंतीस रुपए ले लिया, बच्चा मेरे पास पैंसठ। ठीक, अच्छा, अब मैं पैंसठ रुपए लेकर चला ही था गोलगप्पे की दुकान की ओर, तब तक आप में से कोई और आपका दोस्त मिल गया, कहे गुरुजी गोलगप्पा, आप अपनी हेल्थ देख रहे हो, आए ध्यान रखो करो थोड़ा सा अपनी हेल्थ का। मैंने क्या करें, एक कम गोलगप्पा खाओ, कहीं हाथ में क्या है, हमने गोलगप्पे के पैसे हैं। गुरुजी दिक्कत हो जाएगी आपको, अच्छा लाओ कोई बात नहीं, लाओ हमको दो। चौदह रुपए आपने मुझसे ले लिए कि चलो हम भी आपका साथ देंगे, देखेंगे ज्यादा तो नहीं खा रहे हो। हमने कहा ठीक।
इक्यावन मेरे पास हैं, चौदह आप रुपए ने ले लिए, गोलगप्पे की दुकान पे पहुंचे। अब जैसे जैसे गोलगप्पे खा रहे हैं, हमें गोलगप्पे वाले को पैसा क्या करना है, पे करना है। हमने क्या किया, खूब गोलगप्पा खाया और इक्यावन रुपए गोलगप्पे वाले को दे दिए। और आपने क्या किया, चौदह रुपए आपने दे दिया। गोलगप्पे वाले के पास पहुंच गए पूरे पैंसठ रुपए, पहुंच गए पैंसठ रुपए। अब आपका फोन आया, गुरुजी कहाँ हो? हमने कहा यहाँ। कि पैसे की सख्त जरूरत अभी दो। हमने कहा भैया नहीं है, खा लिए गोलगप्पे खा लिए। क्या ऐसे कैसे? तो हमने दुकान वाले से कहा भैया भाई जो भाई साहब हैं इनको पैसा वापस कर दो, हम आपको कल दे देंगे, कसम से इसी समय आकर दे देंगे। उन्होंने कहा कि पक्का दे जाओगे गुरुजी, शकल से अच्छे इंसान लगते हो इसलिए। हमने कहा भैया दे जाएंगे। उन्होंने क्या किया, पैंसठ रुपए वापस कर दिया। पैंसठ रुपए जब वो दे रहे थे, पैंसठ रुपए जब दे रहे थे, उन्होंने तीन टुकड़े में दिया। कहा लो भैया चौदह रुपए वाला लो पहले तो, ये भाई सब खा के गए थे। अब बचा गुरुजी का कितना, इक्यावन रुपए। तो लोगों देखो सत्रह रुपए ये लो, दस रुपए की नोट, पांच रुपए की नोट और दो रुपए की, सत्रह रुपए लो। ये गुरुजी ने मीठा वाला गोलगप्पा खाया था उसका पैसा। गुरुजी मीठा वाला गोलगप्पा खाए थे? हमने कहा भैया खाए थे। देखो सत्रह रुपए वापस कर दिए, उन्होंने जेब में डाल लिया। अब आपने कहा और पैसा दो, मैं रुक जाओ, खट्टे पानी वाला, तो ये लो हींग के पानी वाला, ये नींबू की पानी वाला, जीरे के पानी वाला, ये रहा चौंतीस रुपए और। आपने जेब में डाले और लेकर चले आए। क्लियर? अब तो नहीं भूलोगे? अब इस तरह गोलगप्पा कौन बेच के समझाता है बताओ? अब क्या करें, गोलगप्पे से नहीं समझ पाओगे तो फिर समझ ही लो, फिर एक ही काम करना पड़ेगा, दिल्ली लेकर आ, दिल्ली आ जाओ। और दिल्ली आकर हम फिर प्रैक्टिकल करेंगे, सौ रुपये आपसे लेंगे, दुकान वाले के पास लेकर चलेंगे। क्लियर? चलिए, तो संडे को आप में से जितने लोग ज्योग्राफी ऑप्शनल रखना चाहते हैं वह संडे को एक बजे है ना हमसे मिलेंगे। ऐप पर एक क्लास बनाया जाएगा स्पेशल, और उसमें हम बातचीत करके समझने का प्रयास करेंगे कितने लोग हैं आप। ठीक है।
चलो, तो अब आपको क्या करना है, इस टॉपिक को लैंग्वेज देना है। आप में से कितने लोग टॉपिक को लैंग्वेज दे लेंगे? इस टॉपिक को कितने लोग लैंग्वेज दे लेंगे? सब लोग करिएगा। फीस देख लेंगे, फीस बहुत एडजस्ट करेंगे, बहुत। हमारा कोई भी कोर्स सबसे सस्ता होता है और सबसे बेहतर होता है, तो संख्या अगर आपकी ज्यादा होगी तो फीस हम बहुत कम रखेंगे, घबराओ मत। सर एक और एग्जाम्पल नहीं है हमारे पास एग्जाम्पल, सौ रुपये भेजना तब हम देंगे एग्जाम्पल, ठीक है। हिस्ट्री का देखेंगे, अभी नहीं, अभी नहीं, अभी हमारे पास नहीं है। एक एक करके स्टार्ट करेंगे, डेढ़ से दो महीने बाद जब हमें कोई टीचर लगेंगे कि जिनके पास ऑप्शनल वाला कंटेंट है तब हम बात करेंगे, नहीं तो हम किसी का कैरियर नहीं बर्बाद करेंगे और आप भी अपना कैरियर मत बर्बाद करना, समझ रहे हो। हम इतनी मेहनत इसलिए नहीं कर रहे हैं कि आप गलत ऑप्शन रख लो, गलत टीचर से पढ़ लो। जीएस में पढ़ाना ऑप्शनल में पढ़ाने में जमीन आसमान का अंतर है। ऑप्शनल ही वो पेपर है जो डिसाइड करता है कि रैंक क्या आएगी, है ना। तो जीएस की क्लास समझ में आ रही है, इसका मतलब ये नहीं कि ऑप्शनल, जैसे हम अपने ऊपर लेते हैं, हम अगर ज्योग्राफी जीएस में अच्छा पढ़ा रहे हैं तो जरूरी नहीं है कि ऑप्शनल भी हम अच्छा पढ़ा लें। तो हमारे लिए भी एक चैलेंज है कि हम ऑप्शनल के सभी क्वेश्चन सॉल्व करवा पाते हैं कि नहीं। आएगा नेहा जी आएगा, परेशान मत होइए, धैर्य रखिए, पेशेंस एक वैल्यू है हमारे लिए। अच्छा हाँ सही बात है भाई, परसों तो एग्जाम है, तो नहीं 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 परसों नहीं रखेंगे भाई, परसों नहीं, फिर तो इसको हम लोग सोमवार को रखेंगे, सोमवार को रखेंगे। ठीक ठीक ठीक, चलिए ठीक है। नहीं नहीं परसों नहीं, परसों नहीं होगा, परसों नहीं हो पाएगा, हम बता देंगे, आप लोगों को सूचित करवा देंगे। सोमवार को रखेंगे और सोमवार को हम लोग रख सकते हैं, सोमवार को रख लेंगे। उस दिन शायद अभय सर आ, क्लास नहीं ले पाएंगे, उन्होंने मुझे सूचित किया था शायद सर को किसी काम से घर जाना है, तो सोमवार को बारह बजे रख लेंगे हम लोग, सोमवार को बारह बजे।
ऑप्शनल ज़्यादा डेप्थ में, ऑप्शनल इतना डेप्थ में होता है कि जीएस, अगर आप सोच रहे हो कि जीएस में हमने समझ लिया किसी टॉपिक को और उससे ऑप्शनल हो जाएगा तो फड़फड़ा के रह जाते हैं लोग। चलिए ठीक है, मिलते हैं सोमवार को। ये जो ऑप्शनल की क्लास हम रखेंगे सोमवार को रखेंगे हम लोग, ठीक है। चलिए ठीक है, okay, thank you so much, thank you so much, thank you so much.